त्वर की देवी मा वाणी में मधोरे ताहादो में गीत सुराते हूं संगीत की शेक्षादो मंदिर की गंटी आरती की थाली नदी की नारे सुरज की लाली जिन्दिकी में आए खुश्यों की बाहर मुबारक हो आप सभी को बसंद पंचमी का तेवार आप सभी को बसंद पंचमी की बहुत बहुत चुपकामना है और फ्रेंट्स आज मैं बना रही हूं गाजर का हल्वा तो यहां पे मैं कर रही हूं आपको हाए और देखो यहां पे मैं गाजर को कस रही हूं अच्छे से दो दुआ के क्योंकि सर्दी का टाइम होता है तो गाजर का हल्वा तो मतलब खाती है और यही टाइम होता है गाजर का हल्वा खाने का फिर गर्मी आ जाती है तो हम हल्वा नहीं खापाते तो हमने गाजर को कस्पी लिया है और अपने उबाल कर निकाल लिया है तो आप देख सकते हैं हमने गाजर को उबाल कर बाहर निकाल कर और छन्ने के लिए रख दिया है ताकि उसका एक्स्ट्रा पानी होता है वो बाहर निकल जाए और एकदम सूखा सूखा रह जाए तो फ्रेंज जो देख रहे हैं आप यह है कच्चा मावा जो हमें गाजर की हलवे के लिए बहुत जरूरी होता है इसके विना तो बिल्कुल हलवा अच्छा नहीं बनता है तो अब हम बना रहे हैं यहाँ पर गाजर का हलवा इसके अंदर घी इसके अंदर घी काजू वदाम यह सब हम डालते हैं तो देखो बन रहा है यहाँ पर गाजर का हलवा तो यहाँ पर देखो गाजर का हलवा बनकर रेडी हो गया है कितना गर्मा गर्म बनकर एकदम से तयार हो गया है और आभी देख सकते हैं Gajar कितने हलवा कितने अच्छा बनाए तो friends मिलते हैं next वीडियो में please channel को subscribe किजिए share किजिए like किजिए तो मिलते हैं next वीडियो में बाई